तो यह आप देख सकते हो 19.6 km per लिटर का एड़ेज आ भी भी दिखा रही है और हम टेस्टिंग के ही तोर पर चला रहे हैं इस कार को इसा टेस्ट करते हैं और भाई आपको कितना एवरेज दिया था बता रहे थे न मैंने महा लेगा असलोडे लॉंग रोट पे इसमें 27 केवरेज में को दिया है तो 27 केवरेज मिल रहा भाई क्या चाहिए कि सो हेलो एवरिवन कैसो आप सब लोग मेरा नाम है कुनाल भारदवाज और आप सब का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में तो आज आज आप सोच रहूंगे कि यार यह और यह बड़िया माना चाता था और खासकर स्विफ्ट में काफी जादा यह कार डिमांड में रहती थी लेकिन अब भाई मारूती ने डिजल इंजन बन कर दिया मतलब वैसे तो यह मारूती का अपने इंजन नहीं यह आता था पीएट का और फियट का इंजन यूस करते थ लेकिन मारूती ही सर्वाइब कर पाई है और सब कंपनी का टाटा भाई भाई हो चुगा है अब तो मारूती भी नहीं ले रही अब सिर्फ पैटल में आपको उप्शन मिलता है आप देख सकते हैं डी डी आई एस और यह वाला मॉडल है वी डी आई और मीड वेरियंट है इस वीडियो को बनाने के पीछे लोजिक यह है कि मैंने कार कभी ड्राइव नहीं किया है तो मैंने सोचा कि अपने एक्स्पिरेंस आप लोग के साथ शेयर करता हूं फर्स्ट टाम में यह कार चलाऊंगा और यह कार है ओटोमेटिक और ओटोमेटिक साथ में आपने चला र तो गाइस अब कार के अंदर में बैठ चुका हूं और अभी मेरे से गलती हुई थी गलती क्या हुई थी मैं उल्टे पैरसे में मारा था ब्रेक जो काफी गलत बात है तो एक काम करते हैं एक वेडियो और बनाएंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कि हमें जब फर्स्ट र बात है यह मुझे नहीं करना चीए था तो अब इसका ड्राइव रिव्यू में आपके लोगों के साथ शेयर करता हूं कि भाई क्या था इस इंजन में जो लोग इतनी तारिफ करते थे इस इंजन की और खास करके जो एम्ट आता था इसमें आता तो अब भी अबट पैटल म काफी जादा ना पंची इंजन है इसका अब लगता है कि कोई चीज चला रहो बट उसके साथ साथ नोईजी भी है जैसा आपको नोईज अगर फील हो जोगे इसी में थोड़ा बंद कर जाता हूं तो आप सुनना इस में थोड़ी नोईज आपको मिल लेगी सुनने के अब दूसरे पा गई है और जैसी मैं इसको लोड़ा हाड एक्सलेट करूंगा हाड करते ही यह अपने आप गेर चेंज करते हैं और गेर चेंज करते हैं आपको मैसूस होगा कि इसमें गेर चेंज हो रहे हैं अच्छा वैसे बस जो इंजन की नोईज है बाकी रेटलिंग नोईज नहीं है इस गाड़ी में रेटलिंग नोईज बिल्कुल भी नहीं है गाड़ी किसम साइलेंट चलती है तो हमारे साथ अंकित भाई भी है भाई आप भी चला रहे हो काफी टाइम से गाड़ी को कैसा लगता आपको चलाने में यह गाड़ी तो इसका तो कोई जवाब ही नहीं है गाड़ी बहुत बेहतरी नहीं है और खासका ट्रैफिक में लॉंग रूट पे आपको बिल्कुल बैसा लग रहे है कि आप स्कूर्टी चला रहे है कोई टेंशन नहीं है लेफ्ट हैं लेफ्ट इसके बिलेख थोड़े इसके मतलब बढ़िया से मिलते हैं जिस दभाओ घाड़ी एक दम रूप जाएगी और लेफ्ट ट्रैक से यूजी मत करें लेफ्ट से क्या करते थे हम लेफ्ट ट्रैक से क्लिश दबाटी थे तो लेफ्ट यादत पड़री है तो एक दम हड़रे से बस थोड़ा नॉइजी इंजिन है इसका बागी तो एकदम मस्त है कोई दिक्कत नहीं है अच्छा भाई इसको एक बार मैनुवल पर भी चला के देखेंगे इसको मैनुवल पर यहां से लग जाता ना मैनुवल इसका बागी पूरी जो फीलिंग आरी ने एकदम मस्त आरी है यह देखो सामने ता मैंने एकदम ब्रेक मारा एकदम फर्स्ट पा गई और इसमें एक चीज़ हो रहा है जैसे मैंने ब्रेक दबाया और ब्रेक को छोड़ा तो यह अपना आप चले जा रही चले जा रही आगे तक तो वह मुझे आगर रोक के यूटल ही करनी पड़ेगी पूरी जब जाकी रुका रुकेगी सब्सक्राइब तो भाई पहले सीज में सॉफ्ट आते हैं सिफ्ट में और आज भी सॉफ्ट याते हैं अभी मैंने थोड़ा हाट प्रेस के तो थोड़ी नौइज आपको ज्यादा मिली होगी इसमें अब यहाद एक बाद है जो मेंनुल में मज़ा है ना वो अटॉमेटिक नहीं सकता पिर भी इसका एक बार इसका जो मैनुल है वो टेस्ट करके देखें कि कैसा है और आगे से इसर पूरा बैड गया हाथ कोई दिक्कत नहीं है तो उसका स्टेरिंग ना भाई स्टेरिंग भ इसका भी ठीक है और फ्लेट वटर मिलता है आप इसको एड़िस्ट भी कर सकते हो तो आज भी जो आ रही है स्पैसिफिकेशन तो आज भी सेमी आती है स्विफ्ट में बट जो इंजन था ना भाई यह इंजन काफी बढ़ी आता और सबसे बढ़ी है बात इसकी माइलेज की मा अज भी 19.6 km per litr का दिखा रही है बाई कि आप दिखाना इसमें माईडी में तो यह आप देख सकते हो 19.6 km per litr का एड़ेज आ भी भी दिखा रही है और हम टेस्टिंग के ही तोर पर चला रहे है इस कार को इससा टेस्ट करते हैं और आपको कितने अवरेज दिया था बता करते हैं मैं नमा लेगे असलोडे लॉंग रूट पर इसमें 27 केवरेज में को हो दिया है बताओ 27 केवरेज मिल रहा भाई क्या चाहिए यह सरकार यार 15 साल तक कर देना तो डीजल जैसे गाड़िया नहीं हो सकते जो डीजल में बात है न वो किसी में नहीं है अब बताओ से जो इस टाइम पर आ रही है ना चलाने में और मैं इसको अभी तो प्यार से चला रहा था था थोड़ा से इसको हाड से चला के देखते हैं तो आगे से नहीं से कुंगा लेता हूं और जब सुरूड पाएंगे तो मैंनुल में लगा लेंगे एक बार इसको अब कितना आसान कि अगर आप एक बार आपने मैंनुल चला लीना तो फिर आप अटोमेटिक जल्ली सीख जाओगे लेकिन अगर आपने अटोमेटिक से चलाना स्टार्ट किया तो मैनुल में आंके लिए तो आप भूले जाओ बहुत टाइम लगने वाला बहुत परशाने होने वाली है क्यो इसका मलब रेस पेडल एक्टम थोड़ा हाट दोगे खरें सिफसा दोगे ना उसका मलब अग्दम दबाओगे तो उस टाइम पर ना यह जो गेर चेंज करेगा वो हाई आरिपिम पर लेकिन अगर आप इसको एक्टम प्यार से चलाओगे तो यह लो आरिपिम में ही चेंज अब मैं एकदम हाट तोड़ा रिषाट करें देखना यह यह अब तो तीन जार पी कर दिया और अगर प्यार से चलाओगा यह अभी दोगशार पर कर देगी यह देखो 2000 पर कर दिया तो यह चीज है मतलब यह स्मार्ट है तोड़ा इसका यह समझता चीज हो कि भाई यह बंदा किस मूड़ा बैठा कैसे चलाना चाहरा है तो एक बार मैंनुल भी टेस्ट कर देता है एक बार पकट हो जा रहा है ऐसे पहले में लग गई है तो लग गई दूसरे तो भी ठीक है भाई अपने असाब चला सकते हो इसको मतलब ले सकते हो मैंनुल वाला भी इस वादिस में कोई दिक्कत नहीं है तो भाई ओवरॉल दीजल इंजन को क्योंकि यह जो डीजल इंगें ना काफी बढ़िया है और क्या कर सकते हम ले पाई इसको इस बात का दुख रहे हैं कि कि कर अगर हम होते तो हम भी लेते अलम कि अद जसे हम नहीं गाड़ी लेंगे तो उस टाम पर हम नहीं ले सकते है ना इसको धीन यह त यह थोड़ा अपने इसाब से चलती है अभी एक और वीडियो बनाते हैं उस वीडियो में मैं आप लोग साथ शेयर करूंगा कि जब फस्ट रैम उटमेटिक कार चला है तो क्या क्या चीजों का ध्याना खना चाहिए और अंकित भाई भी साथ मैं है इनसे भी पूछेंगे भ तो आप मुझे इंस्टा पर डियाम कर सकते हैं या मुझे मेल कर सकते हो तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना देहां रखें तिल देन टेक क्यार जाएंगे